हेलो, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Mahek's kitchen. आज की रेसिपी Ramzan स्पेशल है और मैं आज बनाऊंगी वेज पफ। आज हम देखेंगे वेज पफ कैसे बनाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पाव किलो आटा लिया है मैदे का। इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून तेल। अब इन सारी चीज़ों को हम आटे में हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से घोल लेंगे आटे में। इसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमारा एक डो तैयार कर लेंगे। देखिए, पहले इसे नमक और तेल को अच्छी तरीके से पहले आटे में इस तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर कर के एक इसे अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। एक साथ पानी हमें नहीं डालना है और हमें एक मीडियम डो तैयार करना है, ना ज़्यादा हार्ड और ना ज़्यादा पतला। इस तरीके से हम जो बनाएंगे वेज पफ, ये हमारा टाइम बचाएगा, वरना जो बेकरी में ज़्यादातर वेज पफ बनते हैं उसका प्रोसीजर बहुत लंबा होता है। तो Ramzan में हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है, तो ये बहुत आसान तरीका है बनाने का। देखिए, हमारा अब डो तैयार हो चुका है। अब हम इसे ढक्कन लगा के इसे साइड में रख देंगे जब तक हम इसकी स्टफिंग बना लेंगे। अब एक कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल ले लेंगे, करीब दो टेबलस्पून, दो से तीन। उसे धीमी आंच पर रखेंगे और थोड़ा सा उसे गर्म होने देंगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें एक टीस्पून ज़ीरा डालेंगे और हल्का सा इसे गर्म कर लेंगे तेल में। इसके बाद मैंने यहाँ तीन से चार हरी मिर्ची काट के लिया है, वो इसमें डालेंगे और कुछ सेकंड इसे चला लेंगे तेल में, इसे फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे एक बड़ी कटी हुई चॉप प्याज और इसे भी डालकर इसे अच्छे से सौते करेंगे। हमें इसे ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा हमारी प्याज जो है सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। करीब डेढ़ से दो मिनट लगेगा प्याज को थोड़ी सॉफ्ट होने के लिए। इसे अच्छे से सौते कर लें। देखिए, प्याज जो है वो सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे मटर। मटर मैंने पहले से हल्का सा बॉईल करके रखा था। देखिए एटी परसेंट ये बॉईल हो चुका है। तो हमें आसानी होती है इसका स्टफिंग बनाने में, क्योंकि मटर को काफ़ी टाइम लगता है गलने। तो आलू और जो मटर है वो आप पहले से बॉईल करके रख लें, बाद में हम इसकी स्टफिंग फटाफट बना लेंगे। मटर डालने के बाद आ, कुछ सेकंड इसे भून लें प्याज में। इसके बाद हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डाल के इसे भी कुछ सेकंड सौते कर लेंगे। मैंने यहाँ पर आलू जो है वो बॉईल करके रखा है और इसे छील कर रखा है। चलिए अब इसमें डालते हैं। आप चाहे तो इसे हाथों से भी मैश कर सकते हैं। इस तरीके से इसे मैश कर कर हम डाल देंगे सारे आलू को। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी थोड़ा सा हल्का सा तेल में सौते करेंगे। धीमी आंच पर रखना है हमें और इसे पकाते रहना है। आलू और मटर तो बिल्कुल पके हुए ही है, तो बस थोड़े मसालों को हमें अच्छे से भून लेना है, इसलिए हमें धीमी आंच पर से अच्छे से भूनते रहेंगे। अब देखिए आलू जो है थोड़ा भून गया है। अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर अदरक लहसुन स्टार्टिंग में भूल गई थी, जैसे हम प्याज के बाद मटर डालें तो उससे पहले थोड़ा अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर फिर मटर डालें आप। मैंने अभी डाला है तो कोई बात नहीं, अभी इसे भी अच्छे से भून लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डालिए। अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर। इसके बाद डालेंगे एक टीस्पून धनिया पाउडर। इसके बाद डालेंगे हम एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर और एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर। हम इस सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। करीब दो से तीन मिनट्स की धीमी आंच पे इसे अच्छे से भूनेंगे और इसे पकाएंगे। इसका जो मसाले का कच्चापन है वो हम इसे निकाल लेंगे धीमी आंच पर पका के। इसे अच्छे से मिक्स करें और चलाते रहें। अब हम इसमें डालेंगे चाट मसाला पाउडर। चाट मसाला पाउडर जो है वो एक टीस्पून डालेंगे और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक चीज़ करी है। मैंने यहाँ पर इस आलू और मटर को अच्छे से मैश कर लिया है एक बार, ताकि वो जो हमारी स्टफिंग है वो बाहर ना निकले और फटे नहीं। तो मटर और आलू में जितने भी मोटापन था वो मैंने दबा दिया है।
अब ऑलमोस्ट हमारा मसाला पक गया है। देखिए, अब हम गैस को बंद कर लेते हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब एक छोटे से प्याले में थोड़ा सा आटा लें मैदे का और इसमें तेल डालें और एक इस अच्छा सा एक बैटर बनाएँ। जब हम पफ बनाएँगे तो ये उसमें लगेगा। तो इस तरीके से पहले थोड़ा सा मैदा लगा कर लेकर इसमें अच्छे से तेल डालें और इसका एक अच्छा सा बैटर बनाएँ। बैटर देखिए ये थोड़ा पतला लगेगा जब हम तेल डालेंगे तो। इस तरीके से ये पतला बैटर बनेगा, लेकिन जब हम थोड़ी देर के बाद इसे यूज़ करेंगे तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तेल हम थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे इसमें ताकि हमारा पफ जो है वो अच्छे से बन जाए। चलिए अब अच्छे से मिक्स हो गया है, इसमें कोई लम्स नहीं है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। अब आटा जो है वो हमारा तैयार है। एक बार से अच्छे से मालिश कर लेंगे फिर से एक बार। मालिश करने के बाद हम इसे पीसेस में काट लेंगे। इस तरीके से थोड़ा सा नीचे आटा लगाएँ और हल्का सा प्रेस करें और छुरी की मदद से हम इसके पीसेस बनाएँगे। देखिए इस तरीके से इसे इसके पार्ट्स को डिवाइड करना है। और फिर हम इसे एक अच्छा सा पेड़ा बना लेंगे और इसे सब साइड में रख देंगे। देखिए सारे पेड़े बन के रेडी है। अब एक एक हम थोड़ा सा आटा लगाकर इसकी रोटी बना लेंगे। जैसे नॉर्मल हम रोटी बनाते हैं, वैसे ही बेलना है और सारे पेड़ों की ऐसी एक रोटी बना लेंगे और एक प्लेट पे रखते जाएँगे। हम जो भी रोटी बनाएँगे जितनी भी हमारे पेड़े की, वो इक्वली एक जैसी हो साइज़ में। देखिए एक रेडी हो चुका है मेरा। अब दूसरा मैं रेडी कर रही हूँ। सेम इसी तरीके से सारे पेड़ों की हमें रोटी बनानी है और सारे प्लेट में एक साथ बेल कर रख लेना है। देखिए दूसरा भी रेडी हो गया है।
देखिए इस तरीके से हमें सारे पेड़ों की रोटियाँ बनाकर रख ली है। अब एक हम रोटी ले लेंगे और हमने जो बैटर तैयार किया था आटे और तेल का, देखिए अभी थोड़ा ये गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे और इसे रोटी के चारों तरफ अच्छे से लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने लगा लिया है रोटी पर पूरी तरफ। इसके बाद मैं एक रोटी का इस तरीके से इसके ऊपर चिटका दूंगी। फिर से मैं इसके ऊपर बैटर लगाऊंगी आटे और तेल का और इसे अच्छी तरीके से फैला लूँगी रोटी पर चारों तरफ। ऐसे ही करके हमारी सारी रोटियों को हम इस पर रखते जाएंगे और ये बैटर लगाते जाएंगे। देखिए रेडी हो गया है। मैंने सारी रोटियों को लगा लिया है एक दूसरे के ऊपर। अब मैं इसे छुरी से इसके जो एक्स्ट्रा साइड से वो मैं काट लूँगी और इसकी फिनिशिंग से इसके फोर पार्ट्स बनाऊँगी। इस तरीके इसके चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा पार्ट काट लीजिए और फिर चार पार्ट हमें इसके मिलेंगे, आधा आधा करके इसके भी हम टुकड़े कर लेंगे। इस तरीके से इसे काटने। देखिए इसके सारे लेयर्स आपको दिखेंगे। काटने के बाद अब क्या करेंगे, एक पेड़ा, एक पीस ले लेंगे हम और थोड़ा सा आटा लगाकर इसे अच्छे से बेलेंगे। वापस से थोड़ा सा पतला कर लेंगे और थोड़ा बड़ा करेंगे ताकि हमारा एक अच्छा सा पफ बन जाए। इसके बाद हम बीच में डालेंगे स्टफिंग। स्टफिंग को एक अच्छी तरीके से बीच में डालने के बाद इसे अच्छे से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके इसके जो कॉर्नर्स है वो हल्के हाथ से प्रेस कर लें उंगली से, और इसके बाद ये खुले नहीं इसलिए हम एक फोक की मदद से इसे दबाएंगे, उससे एक अच्छी डिज़ाइन भी आ जाएगी और हम जब फ्राई करेंगे तो ये खुलेंगे भी नहीं। इस तरीके से देखिए फोक से इसे हल्के हाथ से प्रेस कर देना है इसके कॉर्नर्स को। इस तरीके से हम सारे पफ बनाएंगे और तैयार कर लेंगे। देखिए अभी मैंने तेल को गरम कर लिया है और इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। हल्के से इसे टर्न कर कर एक एक तरफ पलटाएं और दोनों तरफ एक अच्छा कलर आने दें।
देखिए, एक तरफ़ कलर आ चुका है, अब मैं इसको पलटूँगी और दूसरी तरफ़ भी इसे फ्राई होने दूँगी। दूसरी तरफ़ भी एक अच्छा कलर आ जाए, तब तक हमें फ्राई करना है। पलटा पलटा कर इसे पकाएँ और इसे जलने ना दें। एक हल्का सा लाइट ब्राउन आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। टर्न कर कर के हम इसे फ्राई करते जाएँगे और एक क्रिस्पी और एक अच्छा कलर आ जाए। बस फिर हम हमारे पफ को निकाल लेंगे और इसे सर्व करेंगे। देखिए अब बिल्कुल रेडी है। अब आप इसे तेल में से निकाल लीजिए और एक प्लेट में निकाल कर टमाटो और केचप के साथ इसे सर्व कीजिए और इस वेज पफ का मज़ा लीजिए। बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बने हैं। देखिए, आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो उसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए मेरे वीडियोस को देखने के लिए। Thank you very much.